एक 350 ग्राम के वजन का हमारे फीस्ट के आकार का एक अंग, हमारे पूरे शरीर, हमारे पूरे जीवन में कैसे सबसे महत्तो पूर्ण रोल प्ले करता है, बलकि पूरे शरीर का सबसे मेन पार्ट बन कर रह जाता है, वो बोड़ी पार्ट जो लोगों के लिए सबसे ज्यादा बिमारी का कारण भी बनता है, और चुकि मैं साइंस वीडियो बनाता हूँ, इसलिए मैं आप से कहूंगा, कि आप उस सबसे महत्तो पूर्ण बोड़ी पार्ट के बारे में जरूर जानिए, जो हमारे जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट है, और हमारे बोड़ी के लिए भी उसके बारे में आप जरूर जानिए, वो इंपॉर्टेंट हीमन बोड़ी पार्ट है, हमारा हिर्दय यानि हमारा हार्ट, हर किसी को हार्ट की सनचना और उसके वर्किंग के बारे में पता जरूर होना चाहिए, हिर्दय हमारे शरीर का वो अंग है जो पूरे शरीर में ऑक् oxygenated करता है अब जब oxygenated blood पूरे शरीर में फैल जाता है तो पूरे शरीर को हर एक सेल को जीवित रहने के लिए जरूरत की nutrition और oxygen मिल पाता है अब जब oxygenated blood पूरे शरीर में फैलेगा तब ही पूरे शरीर को हर एक सेल को जीवित रहने में आसानी होगी इसके साथ ही blood पूरे शरी में nutrition को भी supply करता है तो चली जानते हैं कि हमारा हिर्दय बना कैसे है और यह काम कैसे करता है आखर इस दिल में ऐसा है क्या जो मानता ही नहीं है बस धड़कता ही जाता है यह जो हमारा हिर्दय है जो की धड़कता रहता है अपने अंदर चार खाली chambers की वज़े से और यही वो चार main parts है हिर्दय के उपर के दो छोटे भाग जिसे atrium या हिंदी में अलिंद कहते हैं यह बाया atrium है और यह दाया atrium नीचे का थोड़ा बड़ा चेमबर जिसे ventricles या निलय कहते हैं यह दाया ventricle और यह बाया ventricle यह चार खाली chamber ही हिर्दय के main part है और हिर्दय से खून को ले जाने और ले आने के लिए पूरे शरीर में pipe नुमा न लिकाए बिची हुई होती हैं जिसे रक्त वाहिका या blood vessels कहते हैं अब देखिए हिर्दय पर यह pipe जहां मैं arrow से point कर रहा हूं वहां से खून हमारे शरीर के पेट और पैर जैसे निचले हिस्सों से हिर्दय में आता है और जहां मैं अब arrow से point कर रहा हूं वहां जिसे इंग्लिश में superior vena kova कहते हैं वहां से दिमाग हाथ पाव जैसे जगों से खून हमारे हिर्दय पर आता है आपको पता ही होगा कि हिर्दय पर खून जिसमें oxygen बहुत ही कम होता है इस दाय वाले atrium में खून को गिरा देते हैं ध्यान रहे कम oxygenated वाला खून शरीर के बाकी अंगों से हिर्दय की तरफ लाया जाता है जो की नीले रंग से दिखाया जाता है अब जैसे ही दाय वाले atrium में कम oxygen वाला खून जाता है नीचे वाले चेमबर में खून को जाने के लिए जो वाल्व है वो तब तक बंद रहता है जब तक नीचे वाला दाया वेंट्रिकल सिकुड़ने के बाद फैलने नहीं लगता और जब खून उपर वाले डाय एत्रियम से दाय वेंट्रिकल में आ जाता है दिल के धड़कने की वज़ लेकर दुबारा से हिर्दय की तरफ बढ़ता है, इस बार ये खून औक्सीजन के साथ बाइंड होने के कारण थोडा हलके लाल रंग में बदल जाता है, डी-Auxygenated Blood का कलर डार्क होता है, हिर्दय में ये Oxygenated Blood पहुचता है, फर्दय में इस पल्मोनरी वीन से आपको याद रखने के लिए बता दे क innovations की तरफ वर्दे वीन से खून फेफडे से हर्ट की तरफ जाता है और सलमिला की फैफडे के तरफ जाता है जैसे ही औक्सिजन से भरा हुआ खून हुरिदय की तरफ वरता है ये सबसे पहले बाय एत्रियम की तरफ गिरता है और नीचे वाले वेंट्रिकल में तब तक नहीं गिरता जब तक वो फैल नहीं जाता नीचे वाले बाइवेंट्रिकल से खून ऑक्सीजन सहित एक नली जिसे एयोट्रा या हिंदी में महाधमनी कहते हैं वहाँ पहुचता है और वहीं से ये खून पूरे शरीर में पहुचता है ये एयोट्रा जिसे महाधमनी कहते हैं हमारे शरीर में खून को पहुचाने का हाई एक बार इमेज में देख लीजे इस महाधमनी को एयरुट्रा से ही शरीर के सभी छोटी बड़ी नसे महाधमनी से जूड़ी रहती हैं जो शरीर के हर एक सेल को बलड पहुचाती हैं वहां से ऑक्सीजन को ट्रांस्पोर्ट करने के बाद फिर से ये बलड ऑक्सीजन लेने के लिए हर्ट के पास चला जाता है और हिर्दय के ऊपर कुछ special cell होती हैं जो एक electricity generate करते हैं जो व्यक्ति के हिर्दय को लगातार धड़कने में मदद करता है हर एक cell, wean और artery की छोटी छोटी कैपिलरी नसों से जुड़ी रहती है जो खून को लाने और ले जाने का काम करती हैं तो अब आप बहुत ही अच्छी तरीके से समझी गए होंगे कि हमारा हिर्दय काम कैसे करता है और ये खून को हमारे पूरे शरीर में फैलाता कैसे है इतनी important knowledge आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी भी है एक बार आपको de-oxygenated और oxygenated blood का color दिखा देते हैं ये है oxygenated blood जो की हलके रंग का है और ये है de-oxygenated blood जो की गारे रंग में हैं तो आपको इस तरह की वीडियो और भी देखने हैं तो चैनल को तुरंत ही subscribe कर लो और वीडियो को like कर दो अगर पसंद आया है और नीचे comment करके बताओ कुछ भी अगर कोई भी information मुझसे छूट गई हो तो वो भी बता डालो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में